ब्रेक के बाद आरोग्य मंत्र में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज हम बात कर रहे हैं Low Blood Pressure के बारे में। आपको याद दिला देते हैं हमारा हेल्पलाइन नंबर जो है जीरो वन टू नाइन चालीस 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 चार। ये एक हेल्पलाइन नंबर है, यानी इस पर कांटेक्ट करके आप अपने आप को फ्री में रजिस्टर करा सकते हैं Jiva के साथ, और उसके बाद Jiva के ही डॉक्टर आपको कॉल करते हैं, पूछते हैं क्या है समस्या और बताते हैं उसका हल। इसलिए इस नंबर को अपने पास जरूर नोट करके रखिए। हम आगे बढ़ते हैं। Low Blood Pressure के हमने Causes आपके साथ डिस्कस किए, सिम्टम्स क्या हैं इसके?
जी। देखिए, सिम्टम्स आपको बहुत ध्यान से सुनने चाहिए, क्योंकि कभी-कभार आपको सिम्टम्स हो सकते हैं ऐसे और आप उस पर गौर ना करें तो ये बहुत घातक सिद्ध होता है। क्योंकि अगर Blood Pressure लो हो तो हमारे जो मुख्य ऑर्गन्स हैं ख़ास तौर पर उनमें अगर सप्लाई नहीं पहुंचेगी, आपके ब्रेन में अगर खून की सप्लाई कम पहुंचेगी, आपकी किडनीज़ में अगर सप्लाई कम पहुंचेगी, और हृदय, हृदय जो हमारा सबसे इम्पोर्टेंट जो ऑर्गन है उसमें भी अगर रक्त की सप्लाई कम पहुंचेगी तो ऑर्गन फेलियर इसको कहते हैं कि कोई आपका ऑर्गन बिल्कुल फेल हो सकता है, ख़राब हो सकता है, हार्ट अटैक भी आ जाता है इसकी वजह से अगर Low Blood Pressure बहुत ज़्यादा लो हो जाए। तो इसलिए जो कुछ लक्षण हैं इसके मुख्य, उन पर ध्यान देना चाहिए। सबसे बड़ा एक कॉमन और बहुत ही साधारण सा लक्षण है कि कमजोरी महसूस होती है। आमतौर पर उस व्यक्ति को कमजोरी महसूस होती है, चक्कर आते हैं, ख़ास तौर पर अगर एकदम से खड़े हों तो खड़े होने पर कई बार आदमी चक्कर आते हैं, कई बार गिर भी जाते हैं लोग, कई बार लोग बेहोश भी हो जाते हैं। इस तरह के लक्षण अगर आपको हों, कभी कभार सांस फूलना एक इसमें एक लक्षण होता है कि जब आप चलते हैं या सीढ़ियाँ चढ़ते हैं तो सांस फूल रहा है, हो सकता है Low Blood Pressure की वजह से हो, छाती में दर्द होना भी एक लक्षण इसमें पाया जाता है। तो इस तरह के लक्षण अगर आपको कहीं पर भी मिलते हैं तो अपना Blood Pressure ज़रूर चेक कराइए और फिर उसका कारण ज़रूर पता लगाइए कि क्या कारण है आपके Low Blood Pressure का, तब उसका प्रॉपर निवारण होगा। आम तौर पर लोग लक्षण ढूंढने के पश्चात सीधा इलाज की तरफ भागते हैं कि Blood Pressure हो गया है तो कोई गोली मिल जाए जिससे वो बैलेंस में आ जाए, दर्द हो गया है तो दर्द की गोली मिल जाए, दर्द मेरा चला जाए, लेकिन कारण को वो चालू रखते हैं। जलन हो गई है तो एक एसिडिटी की गोली खा लें, चाय भले ही पीते रहें, मिर्च भी खाते रहें, ये नहीं होना चाहिए। आपको जब सिम्टम्स कोई पता चलते हैं, सबसे पहले आपको उपचार से पहले आपको ये देखना चाहिए कि मुझे प्रॉब्लम क्यों हुई है, क्या इसकी वजह है, तब आप उपचार खुद ब खुद ढूंढ भी लेंगे और हम आपकी सहायता भी करेंगे उसमें।
बिल्कुल आपकी सहायता करेंगे। और अभी यहाँ पर हमारे अगले कॉलर से बात करेंगे। हेलो, नमस्कार, स्वागत है आपका।
हेलो, हाँ जी, नमस्कार।
जी जी बताइए क्या समस्या है?
गुलशन नाम है जी। हाँ जी मैडम, मेरा पेट खराब रहता है,
जी
पेट कब खराब से क्या मतलब है भैया, क्या होता है पेट में?
खाना हजम नहीं होता। खा, खाना हजम नहीं होता सर, खट्टी डकारे वगैरह आते हैं।
तो खट्टी डकारें आती हैं, गैस भी बनती है, और पेट साफ होता है रोज या नहीं?
हाँ जी, पेट भी लगभग साफ हो, होता नहीं पूरा जी।
पूरा नहीं होता, तो उसके लिए कोई उपचार कर रहे हैं अभी आप?
हाँ जी, हाँ जी।
नहीं?
नहीं सर जी, कोई उपचार नहीं किया जी, पहले करता था, अब नहीं कर रहा जी।
अच्छा अच्छा, चलो आपको उपचार बताते हैं, क्योंकि देखिए ये प्रॉब्लम सारी आपके डाइजेशन से रिलेटेड है। जब खाना पचेगा नहीं तो गैस बनेगी। और आपने एक बड़ा अच्छा हमें एक और हिंट दिया है कि आपको एसिडिटी होती है, जलन होती है। तो जलन से क्या है, हमें से मिल रहा है कि पित्त का यहाँ कारण है। और पित्त क्यों बढ़ता है, हम कारण की पहले बात करें। चाय, कॉफ़ी, मिर्ची, मसाले, अचार, खटाई, चटनी, जो कि भारतवर्ष में बहुत पॉपुलर है। इसके आगे चलिए, पराठा, पकौड़े, समोसे, टिक्की, गोलगप्पे, और आगे चलिए शाही पनीर, दाल मखनी, राजमा, छोले, ये सब जो गरिष्ठ भोजन है, क्योंकि आपका पाचन उतना स्ट्रांग नहीं है तो खाना पचेगा नहीं, तो गैस भी बनेगी, एसिडिटी भी बनेगी, आम भी बनेगा और कब्ज भी रहेगी। तो क्या करना है, सबसे पहले अपने पाचन को ठीक करना है। एक छोटा सा मैं आपको आयुर्वेदिक एक चूर्ण बताता हूँ, वो आप आज से लेना शुरू करेंगे तो आपको फ़र्क पड़ेगा उससे काफ़ी। लेकिन रोग अगर पुराना हो चुका है, जैसा आपने कहा कि पहले उपचार किया था अब नहीं कर रहा हूँ, तो फिर आपको दवाई भी लेनी चाहिए। लवण भास्कर चूर्ण आपको कहीं भी मिल जाएगा, बहुत आसानी से मिल जाता है। लवण भास्कर चूर्ण एक एक चम्मच भोजन के पश्चात गुनगुने पानी से आप लें तो उससे आपको राहत मिलेगी। और रोग अगर बहुत पुराना है तो फिर आयुर्वेदिक औषधि आपको लेनी चाहिए, जिसके लिए आपको किसी भी आयुर्वेदिक चिकित्सक से आप संपर्क करें और उससे पूरा जो है डिस्कस डिस्कस करें अपने रोग को। हमारे यहाँ तो जैसा हमने बताया कि फ़ोन द्वारा भी आप जो है रजिस्टर करा के बात कर सकते हैं, कोई ऐसी प्रॉब्लम नहीं
डॉक्टर साहब, Low Blood Pressure के बारे में हम बात कर रहे हैं आज। इसके अगर हम प्रिकॉशंस जानना चाहें तो वो क्या हो सकते हैं?
जी। सबसे बड़ी जो प्रिकॉशन इसमें यह है कि हमें अपने पोषण का ध्यान रखना चाहिए। ख़ास तौर पर महिलाओं से मैं निवेदन करूंगा, और भारतीय नारी जो है, जिसको हम कहते हैं भारतीय नारी बहुत महान है, वो सबको भोजन करा, कराती है, पूरे परिवार में खुद भूखी रह जाती है और खुद अपना ध्यान नहीं रखती है। बहुत ज़रूरी है कि नारी जो स्त्री है उसको अपना ध्यान रखना चाहिए, तभी वो पूरे परिवार का ध्यान रखती है। बच्चों में भी प्रॉब्लम आ जाती है, कई बार पूरा पोषण नहीं मिल पाता है। इसी प्रकार से जो है इसमें एक और प्रिकॉशन आपको रखनी है कि जब भी आपको समय मिले और ना भी मिले तो नहाते समय जो है तिल के तेल की मालिश अपने शरीर में रेगुलरली करिए। मालिश करने से क्या होता है कि आपके खून का संचरण बढ़ता है, आपकी बॉडी में से टॉक्सिन्स निकल जाते हैं, आपके शरीर का Blood Pressure जो है वो नॉर्मल बना रहता है। तो तिल के तेल की मालिश हम बहुत बताते हैं, उसको आप ज़रूर करें। और थोड़ा बहुत व्यायाम भी आपको करना चाहिए रेगुलर बेसिस पर, एक्सरसाइज छोटी मोटी हल्की फुल्की कोई भी एक्सरसाइज करें, उससे भी आपको बहुत फ़र्क पड़ेगा। लेकिन मुख्य रूप से आप ध्यान रखें कि बहुत ज़्यादा जो है अगर आपको Blood Pressure की समस्या पुरानी है तो फिर उसमें औषधि ज़रूर आपको कुछ ना कुछ लेनी चाहिए, क्योंकि ये रोग है थोड़ा सा जो कि बहुत ज़्यादा उसमें इतना नुकसान नहीं होता जब तक कि बहुत कम ना हो, लेकिन धीरे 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 बॉडी को डैमेज कर रहा होता है। तो हमेशा अपने शरीर को आप पहचानिए, अपनी प्रकृति को जानिए। Ayurveda में बार बार हम आपको समझाते हैं कि कौन सी प्रकृति आपकी वो जानिए, कौन सा रोग आपको है या क्या आपकी टेंडेंसी हो सकती है, आगे की भी सोच करनी चाहिए आपको कि आपके परिवार में मान लो माता पिता को डायबिटीज़ है और अभी आप जो है पच्चीस छब्बीस साल के हैं, अभी डायबिटीज़ नहीं है, तो अभी से आपको सतर्क रहना चाहिए।
जी।
या आजकल जेनेटिक डिसऑर्डर्स बहुत कॉमन जो है माने जाते हैं, मॉडर्न साइंस ऐसा मानती है कि अगर माता पिता में कुछ रोग हैं तो वो बच्चों में भी आ सकते हैं जीन्स के थ्रू। तो इसलिए जो कोई अगर पेरेंट्स में कोई रोगी है तो उस रोग का तो विशेष आपको ध्यान रखना चाहिए। और Blood Pressure तो एक कॉमन सी चीज़ है, Blood Pressure की वजह से अनेक रोग आपको हो सकते हैं, तो इसलिए Blood Pressure को हमेशा आपको जो है मेंटेन करने की कोशिश करनी चाहिए।
Low BP के लिए टिप्स क्या देंगे डॉक्टर साहब?
देखिए टिप्स इसमें जैसे मैंने पोषण की बात की आपसे, तो बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं, गाजर, चुकंदर, पालक, इनको आप जो है उबाल करके इनका सूप बना सकते हैं, इनका जूस भी पी सकते हैं। किशमिश से बहुत फ़ायदा होता है। किशमिश आप पंद्रह बीस किशमिश रात को भिगोएं, सुबह उसको चबा करके खाएं, दूध गरम-गरम उसके साथ पिएं। खजूर से बहुत फ़ायदा होता है। खजूर चार पांच आप जो है खा सकते हैं, अगर ताज़े हों या जो छुआरा जिसको बोलते हैं उसको रात को पानी में भिगोएं, सुबह दूध में उबाल करके उसका आप सेवन करें, उससे भी बहुत फ़र्क पड़ता है। सबसे एक सिंपल सा एक जो टिप्स इसमें है तो बहुत अच्छी जो फ़ायदा करती है कि तलवों में अगर आप मालिश करें बादाम के तेल से, तिल के तेल से या देसी घी से, कभी कभार आपको लगता है कि आपका Blood Pressure बहुत कम हो गया है और आप बहुत कमज़ोर फील कर रहे हैं, तो तलवों में थोड़ी मालिश अगर की जाए उससे आपको तुरंत लाभ मिलता है। तो ये छोटी छोटी सी टिप्स हैं जिनको आप प्रयोग कर सकते हैं। तुलसी के पत्तों का प्रयोग आप कर सकते हैं। तुलसी के पत्तों का थोड़ा पेस्ट बना लें, चार पांच पत्तों का, और उनको पानी में घोल करके या शहद में मिला करके आप चाट लें। शहद से बहुत फ़र्क पड़ता है। शहद का सेवन आप करें, एक चम्मच ऐसे ही शहद चाट जाएं दिन में एक बार दो बार, या हल्के से गुनगुने दूध में आप शहद मिला के पिएं, उससे भी आपको बहुत फ़र्क पड़ता है। तो बहुत सारी चीज़ें हैं जो आपके घर में ही पड़ी हुई हैं, उपलब्ध हैं, उनका प्रयोग ज़रूर करिए और अपने रोगों से छुटकारा पाइए।
बिल्कुल, नेचर ने हमें ऐसी बहुत सारी चीज़ें दी हैं जिनको अगर हम सही तरह से यूज़ करें तो हम हमेशा सेहतमंद बने रहेंगे। डॉक्टर साहब बहुत बहुत धन्यवाद यहाँ पर आने के लिए और ये सारी इंटरेस्टिंग बातें हमें बताने के लिए।
Thank you very much.
तो आज हमने Low Blood Pressure के बारे में जाना। तो अगर आपको लगता है कि जो बातें डॉक्टर साहब ने कही हैं, जो सिम्टम्स उन्होंने बताए हैं, अगर आपको लगता है कि आपके साथ भी ऐसा कुछ हो रहा है तो यहीं पर रियलिटी चेक करने की ज़रूरत है और तुरंत एक्ट करने की ज़रूरत है, क्योंकि हम चाहते हैं कि आप हमेशा हेल्दी बने रहें। तो आज आरोग्य मंत्र में बस इतना ही, लेकिन चलते चलते हमारा हेल्पलाइन नंबर आप ज़रूर नोट कर लीजिए जो है zero one two nine four zero four zero four zero four. इसके अलावा आप Jiva को कॉन्टैक्ट कर सकते हैं हमारी वेबसाइट के ज़रिए जो है www.jiva.com। आप हमें ईमेल कर सकते हैं on info@jiva.com। Jiva को आप Facebook पर भी फॉलो कर सकते हैं और Jiva की मैगजीन परम आयु को भी आप सब्सक्राइब करा सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही, हमें दीजिए इजाज़त, नमस्कार।